प्रोदूशन पूरे भारत के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है लेकिन अब हवा में प्रोदूशन की मात्रा इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि लोगों की उम्र अब कम हो रही है घट रही है आपको अपने उपर भी अभी ये स्टेडी करनी चाहिए कि आपकी उमर कितनी क हो चुकी है अमेरिका की युनिवस्टी ओफ शिकागो से जुड़ी एक रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि भारत के छे राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में रहने वाले 48 करोड से जादा लोगों की ओसत आयू प्रोदूशन की वज़ा से लगभग 7 वर् राज्ये हैं दिल्ली, हर्याना, पंजाब, उत्तर प्रदेश, चंडीगड, बिहार और पस्चिम बंगाल ये सबी राज्ये गंगा नदी के मैदानी इलाकों में स्थित हैं गंगा नदी के आसपास हैं लोगों की उम्र कम होने का कारण इन ही राज्यों में बढ़ रहा ये इंडेक्स एक पैमाना है जो ये बताता है कि हवा में घोले हुए प्रोदूशन के हिसाब से उस जगा पर रहने वाले लोगों की उसत आयू पर क्या असर पड़ता है इसलिए हमने पहले का अगर आप इन राज्यों में रहते हैं तो कागज पर नोट कर लीजे कि आपक प्रदेश में लोगों की उसत उम्र लगभग साड़े आठ वर्ष कम हो गई है भारत के अन राज्यों में भी प्रदूशन का असर हुआ है प्रदूशन की वज़े से पूरे भारत में लोगों की उसत उम्र अगर पूरे भारत की बात की जाए तो लगभग चार वर्ष कम ह इसलिए आप भारत के किसी भी हिस्से में रहते हों कम से कम चार वर्ष तो आपकी उम्र कम हो ही चुकी है आपको याद होगा हमारे संस्कारों में हम अक्सर जब किसी को आशिरवाद देते हैं अपने से छोटों को तो ये कहते हैं कि आपकी उम्र लंबी हो लंबी उम्र का करनाइजेशन के मानकों के हिसाब से बहुत कम है डवली एचो के मताबक एक वर्ष में पी-म 2.5 का स्तर औसतन दस माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर होना चाहिए लेकिन भारती मानकों के अधार पर ये स्तर बढ़ा कर 40 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर तै किया गया है डिल्ली में वर्ष 2016 में पी-म 2.5 का औसत स्तर 113 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर था कहां हम 40 की बात कर रहे हैं और कहां 113 है यानि तै किये गए मानकों से कहीं ज्यादा यहां पी-म का मतलब होता है पार्टिकुलेट मैटर पी-म 2.5 बहुत बारीक कंड होते हैं ज जिससे लोग बीमार हो जाते हैं और उनकी उम्र कम होने लगती है यह रिपोर्ट भारत के लिए बहुत चिंता जनक है इसलिए हमने इस विशय की गंबीरता को आपको समझाने के लिए आज एक वीडियो विशेशन तयार किया है इस वीडियो विशेशन को देखिए और फि अगर हम भारत के शहरों की बात करें तो हमारे कई शहर दुनिया के सबसे प्रदूशित शहरों में शामिल है इसके बावजूद हम लोग आने वाली पीडियों के बारे में जरा भी नहीं सोच रहे हैं हमारी आने वाली जनरेशन किस तरह अपनी जिन्दगी को बहतर बनाएगी इसकी किसी को भी परवाह नहीं है बस यह कहने जाते है अगर आप तो अभी मतलब इतने मज़े कर रहे हो अब दिवाली पर अपने पटा के चलार हो यह कर रहे हो आप अपने आने वाली जनरेशन के लिए घराब कर रहे हो University of Chicago के Energy Policy Institute ने आज राजधानी दिल्ली में एक रिपोर्ट चारी की है इस रिपोर्ट के अनुसार देश के छे राजजियों और एक केलर शासित प्रदेश में प्रदूशन तीन गुना जादा खतरनाक हो गया है इन राजशियों में दिल्ली, हरियाना, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल शामिल है जबकि चंदीगर में भी प्रदूशन खतरनाक स्तर पर पहुँच किया है Another important finding out of this is that there has been a substantial increase in air pollution over the last 20 years in India and that additional increase in air pollution is causing people to live shorter and sicker lives The concentrations in Delhi are the highest in the world भारत में वर्ष 1998 से 2016 के बीच प्रदूशन का स्तर तेजी से बढ़ा इस दौरान पार्टिकुलेट मैटर में 79 प्रतिशत की ब्रद्धी हुई पार्टिकुलेट मैटर हवा में मौजूद वो छोटे छोटे कड़ होते हैं जिन से विजिबिलिटी काफी कम हो जाती है वर्ष 1998 से इस प्रदूशन से भारत में लोगों के उसत आयू दो दशमलब दो वर्ष कम हो रही थी लेकिन वर्ष 2016 में ये आकड़ा बढ़ कर चार दशमलब तीन वर्ष तक पहुँच गया जी न्यूस की टीम ने आज आपके लिए इस पूरे रिपोर्ट को आसान भाषा में समझाने की कोशिश की है ये मैब एक्चली एर क्वालिटी लाइफ इंडेक्स का है जो की एक वेब टूल है हमारी डिरेक्टर माइकल ग्रीनस्टोन के एक अनुसंधान पे अधारित ये टूल है जो ये बताता है कि अगर हम स्वक्च हवा में सांस लें तो हमारी आयू कितनी बढ़ सकती है गौर करने की बात है कि जब हम इस मैब में भारत के उपर जाते हैं भारत के उपर जूम करते हैं तो ये निकल के आता है कि कैसे ये इंडो गैंगेटिक प्लेंज गंगा नदी के किनारे जो बसे सभी राज्जे हैं वहां पर आप देखिए कि ये बिल्कुल डार्क मेरून हो जाता है जो ये कह रहा है कि यहां पर लोगों की आयू बहुत कम होती चली जा रही है दुर्भागे की बात है कि दिल्ली में जब इस फिगर को हम देखते हैं तो दिल्ली में ये जो एवरेज है ये 113 हो जाता है जो की डवलु एचो का कहना है कि ये 10 होना चाहिए तो तकरीबन ये मानके चल सकते हैं कि लोगों की आयू दस साल बढ़ सकती है अगर हम डवलु एचो के लेवल्स को मैच कर पाएं दिल्ली इस प्रदूशन से सबसेज़ादा प्रभावित है वर्ष 1998 के मुकाबले 2016 में दिल्ली के लोगों की ओसत आयू में लगभग 10 वर्ष की कमी आई है प्रदूशन के कारण दिल्ली इस समय भी गैस चैंबर बनी हुई है प्रदूशन का असार ऐसा है कि दिल्ली के लोगों के फेपड़े गुलाबी से काले होते जा रही है यानि प्रदूशन की वजह से पूरा देश परिशान है डॉक्टर्स इस स्थिती को प्रदूशन वाला आपातकाल बता रही है मैं इसको एज डॉक्टर पब्लिक हेल्थ एमर्जनसी के रूप में देखता हूँ कि इस जो लेवल इस समय है चार सो, साड़े चार सो, पांच सो, कजो, छे सो और एक्चली क्या है ये फिगर भी आपका पर्सनल एक्सपोजर नहीं एक्स्प्लेइन कर रही है प्रदूशन की बढ़ती समस्या को देखकर आप कह सकते हैं कि अगर हम समय रहते नहीं सुढ़े तो समय हमें सुढ़ने का कोई मौका नहीं देखा दिल्ली से निबरती मोहन, Zee Media दिन कम हुए हैं यानि PM 2.5 के कड़ों से पैदा हुआ खत्रा यानि प्रदूशन का खत्रा धूमर पान, शराब और नशे की तुलना में दुगना है इसी तरह प्रदूशन से पैदा हुआ खत्रा गंदे पानी से पैदा हुए खत्रे की तुलना में तीन गुना जादा है वहीं आतंकवादी हमलों से पैदा हुए खत्रे की तुलना में प्रदूशन का खत्रा 25 गुना ज्यादा है मौत तैय वक्त से पहले ही आपके दरवाजे पर आकर खड़ी हो जाएगी और ध्यान देने वाली बात ये है कि जीवन तो भेद भाव कर देता है लेकिन मौत कभी किसी के साथ भेद भाव नहीं करती अक्सर मौत समय पर ही आती है लेट नहीं होती और कई बार तो समय से पहले आ जाती है अगर आपके अलाके में प्रदूशन हुआ तो और दूसरी बात ये है कि मौत जो है वो हमेशा इनसाफ करती है वो गरीबी और अमेरी का भेद नहीं देखती जाती और धर्म का भेद बिलकुल नहीं देखती सब के साथ समान वेवार करती है इसलिए साथधान रही है